नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। Bihar Excise Act में मैंने दो कुछ वीडियो डाला, पहले भी कुछ वीडियो डाला है और आज का जो वीडियो है मेरा वो दर्शकों के डिमांड पे है। साथ ही साथ कई सारे एफआईआर को देखते हुए मैंने यह सोचा कि ये टॉपिक पे वीडियो ज़रूरी है, क्योंकि इस पे कहीं लिखा हुआ नहीं है, ना ही कोई कोई बताएगा आपको। यह वह सावधानी है, यदि उसको आप बरतेंगे तो आपको बेल लेना आसान हो जाएगा। क्योंकि एक डाटा के अनुसार हमने देखा कि Bihar में अमूमन जितने भी कैदी हैं किसी भी जेल में, उसमें से थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो कैदी हैं वो इसी एक्ट के वायलेटेड वायलेटर होते हैं, जो उसी में ये Bihar Excise Act को वायलेट किए होते हैं किसी न किसी कानून को, और वो क्या होता है उसी के वायलेशन पे वो बिहाइंड the बार पहुंच जाते हैं। और अपने जानकारी का अभाव में और साथ ही साथ आईओ द्वारा किया गया गड़बड़ी, डायरी में डाटा गलत डाटा डाल दिया जाएगा तो आपको बेल लेना मुश्किल हो जाएगा। यदि आप कानून को तोड़ते हैं तो कानून को तोड़ते वक्त एहतियातन बरतना बरतिए, ताकि आपको ये काफ़ी हेल्प करेगा। और आप सभी दर्शकों से मेरा एक अनुरोध है, यदि आपको वीडियो देखने के बाद लगे कि कुछ और भी क्वेरीज है तो कृपया करके कमेंट करें। आपका कमेंट मुझे गाइड जरूर करेगा कि आखिर क्या-क्या समस्याएं से आप लोग और भी जूझ रहे हैं, ताकि मैं आगे भी वीडियो बना सकूं। साथ ही साथ मेरे इस वीडियो को आम जन तक पहुंचाएं, ताकि उससे जानकारी मिले और उस जानकारी को प्राप्त करके वह अपने आप को सेफ रख सकें। कभी दुर्घटना घटी इस टाइप का तो वो अपने आप को इस तरह से एहतियातन बरते कि बेल ले सकें। तो हम समझते हैं, वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा। अब हम समझते हैं कि किन-किन हालात में हम अरेस्ट होते हैं। यदि हालात को समझ जाएंगे तो उसके उस समय लेने वाले सावधानी को भी समझ सकते हैं। तो चलिए, पहला कंडीशन है जब हम अरेस्ट होते हैं वह होता है वाइल ड्रिंकिंग। आप कुछ दोस्त मिले, पार्टी किए, कुछ लोगों को दिमाग घुमा और जाके जुगाड़ करके पी लिए, पी लिए और अरेस्ट हो गए। यदि ऐसे हालात में आप अरेस्ट होते हैं, पिए हुए हैं या पी रहे हैं, दोनों ही हालात में आपका क्या होगा, ब्रेथ एनालिसिस टेस्ट होगा। जिस मशीन से लेते हैं उसे ब्रेथ एनालाइजर कहते हैं। ब्रेथ एनालाइजर जो है वो आपको हवा को एक्सेल किया जाता है, उसी में इथेनॉल के लेवल को देखा जाता है। जो भी रीडिंग आता है, मान लीजिए रीडिंग आया सत्रह दशमलव छः एम जी पर हंड्रेड एम एल में, उतना आपका इथेनॉल का लेवल है। तो कृपया करके एक सेल्फी के साथ उस डाटा का फोटो जरूर रखिए, और जब वो डाटा रीड ये मेंशन करते हैं आईओ साहब, तो उस समय ध्यान रखिएगा, साइन करने और डाटा जरूर देखिए कि कौन सा डाटा डाला। यदि पढ़े लिखे नहीं हैं तो कम से कम इतना तो ज्ञान होगा जरूर कि हाँ बारह दशमलव छः है कि तीस दशमलव पाँच है। ऐसा है कि बीस दशमलव छः सात हो और आईओ साहब क्या करें, सौ उसे ऊपर लिख दे, तो बेल लेना मुश्किल होगा। तो ध्यान रखिएगा, जो भी रीडिंग आएगा आप फोटो लीजिए, साथ ही साथ आईओ के साथ ही फोटो लीजिए और वो उसमें साइन करना हो तो ये डाटा का नंबरिंग जरूर मिला लीजिए, ठीक है। अब आइए दूसरा कंडीशन।
ड्रंकन ड्राइविंग, हम लोग पिए और मस्ती सूझा निकल लिए, विदाउट ये सोचे हुए कि आगे अरेस्ट भी हो सकते हैं। ऐसे हालत में यदि हम अरेस्ट होते हैं तो क्या होगा, ब्रेथ एनालाइजर से आपका फिर से टेस्ट होगा, सेम एहतियातन बरतिए। अब साथ ही साथ क्या है, आप पिए कुछ बच गया, चलो भाई इसको बाद में पियेंगे या रास्ते में पियेंगे, कुछ भी दिमाग में सोच सकता है। दो दोस्त हैं बाइक पे चल दिए और उसको क्या किया, पॉकेट में रख लिए। जो लिकर पॉकेट में रखे, जब आयो साहब जो आपको पुलिस वाले पकड़ते हैं तो पुलिस वाले जब पकड़ रहे हैं तो आपका तो ये टेस्ट तो होगा ही, साथ ही साथ वो चेक करेंगे, आपको सर्च करेंगे तो आपके पॉकेट में पाया जाता है। ध्यान रखिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ, पॉकेट में पाया जाता है। वैसे हालत में गाड़ी को इम्पाउंड नहीं किया जाएगा। एज पर द लॉ यदि वह गाड़ी में पाया जाता है तो गाड़ी का इम्पाउंड होगा। यदि आपके डिक्की में मिलता है, गाड़ी के आगे मिलता है, तो यदि आपके बॉडी से मिलता है हाफ बोतल या कुछ भी, आप जरूर जो है वीडियो बनाइए साथ ही, ताकि पता चले कि इतना बजे वीडियो बना है और इतना ही लीकर था, आधा लीटर था, आधा लीटर था या सात सौ पचास एम एल का था, उसमें इतना ही क्वांटिटी था। इससे क्या होगा, वो क्वांटिटी के साथ छेड़छाड़ नहीं होगा। सारा खेल जो है बेल का, वो बेल का खेल होता है क्वांटिटी पे और डायरी पे। वो यदि आप रख लेंगे तो ध्यान रखिएगा, पॉकेट में पोसेशन है, गाड़ी इंपाउंड नहीं होगा। डिक्की में या गाड़ी में है, आप फोर व्हीलर ड्राइव कर रहे हैं, पता चला कि किसी के पास रिकवरी नहीं थी और वो क्या करेंगे, सीट के नीचे दिखा देंगे दो बोतल है, गाड़ी चली गई। थोड़ा भी जो भी क्वांटिटी गाड़ी में मिलेगा गाड़ी इंपाउंड होगा। गाड़ी में नहीं है, आप लोग पिए हुए हैं, ब्रेथ एनालाइजर से टेस्ट होगा, आप लोग अरेस्ट होंगे, गाड़ी इंपाउंड नहीं होता। यदि गाड़ी इंपाउंड होता है, सीधा रिट मारिए आप, और आपके पास एविडेंस होनी चाहिए। तो ध्यान रखिएगा, ऐसा हालत होता है तो आप लोग वीडियो या सेल्फी जरूर लें। अब आइए, सेलिंग या प्रिजर्विंग है तो गैरकानूनी काम यदि आप कर रहे हैं, आदत से लाचार हैं, वैसे लोगों के लिए वीडियो है। मान लीजिए एक बिल्डिंग में कर रहे हैं, एक छोटा सा रूम में आप ये काम कर रहे होते हैं, यदि लीगल काम कर रहे हैं तो थोड़ा सा लीगल कर लो भाई, सीसीटीवी लगा लीजिए। मान लीजिए दो बोतल है, दो पेटी है, दस पेटी दिखा दिया, नहीं होगा बिल। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, जितना भी पेटी का रिकवरी हुआ है, या तो सेल्फी लीजिए या वीडियो बनाइए या एक सीसीटीवी रखिए ताकि वो आपके पास डाटा हो। इसलिए कि जब मात्रा बढ़ेगा बिल लेना मुश्किल होगा। ठीक है, तो प्रिजर्विंग और सेलिंग भी मैंने बताया, या तो ये कीजिए या तो सेल्फी लीजिए या तो वीडियो बनाइए। अब आइए ट्रांसपोर्टेशन, एकदम मेरा लाइफ का एक जीता जागता उदाहरण लास्ट समय का, पूर्णिया का, पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट इन Bihar. एक आदमी टोटो खरीदा, टोटो गाड़ी बोली या इलेक्ट्रॉनिक जो रिक्शा होता वो खरीदा लोन पे, और बेचारा जा रहा था, पैसेंजर आया, दो गैलन लेके, लेडी थी, वो चढ़ गई।
उसमें क्या है उस बेचारे को नहीं पता है। पूछा क्या है इसमें, भाई सरसों तेल है। वो लेके चढ़ गया, कोई दिक्कत नहीं बेचारा। उसके आगे जाके पुलिस पकड़ लिया, पता चला उसमें देसी दारू था। वो बेचारा पढ़ा लिखा था नहीं ज़्यादा, उसको लगा चलो ठीक है पैसेंजर है, पैसेंजर पकड़ लिया। लेकिन वो भाई साहब पुलिस वाले इतने बेरहमी थे कि उसने क्या किया, एक लीटर या एक बोतल में उसके सीट के नीचे दिखा दिया, सीट के नीचे दिखा दिया। दैट मीन्स वह गाड़ी में उसका रिकवरी दिखाया, पैसेंजर के साथ साथ उस गाड़ी में दिखाया। और आज ही उस बेचारे का जो इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा है वो डीएम यार्ड पूर्णिया में पड़ा हुआ है। बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है। और वो लोन की गाड़ी जो दो महीना भी नहीं होता, आज वो सर रहा है डीएम के यार्ड में। तो भाई साहब यदि ऐसी ऐसी ऐसा कुछ होता है, सेल्फी या वीडियो बनाइए, और आप जरूर बनाइए, क्योंकि आपका राइट है ये। आपको पुलिस वाला वहाँ पर टॉर्चर नहीं कर सकता है। दिन है तो बेधड़क बनाइए, और यदि है तो फोटो जरूर खींचिए। बोलिए सर आप बनाइए, आपको आपको ये करना है, जो भी करते हैं वो करने दीजिए, उसको रोक नहीं सकते हैं आप, क्योंकि वो अपना ड्यूटी कर रहा है बेचारा। आप वीडियो बनाइए ताकि उसको ये बोल दीजिएगा सर मेरे गाड़ी में जो भी गिलन या कुछ भी मिला ये मेरा नहीं है, पैसेंजर का है। आप पूछ सकते हैं मेरे सामने में, मेरे गाड़ी में मेरे शरीर को सर्च कीजिए, नहीं मिल रहा है। यदि ऐसा स्थिति है तो गाड़ी इंपाउंड नहीं होगा। गाड़ी इंपाउंड नहीं होता है तो इसी का ध्यान रखना है। ट्रांसपोर्टेशन में भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में यह ध्यान रखिएगा, ड्राइवर के साथ पोसेशन नहीं मिलना चाहिए। यदि ड्राइवर के साथ मिलता है ड्राइवर जाएगा, गाड़ी में पोसेशन मिलता है तो गाड़ी गाड़ी जाएगा, दोनों में मिलता है तो दोनों जाएगा। इसलिए मुझे लगता है कि हमने आप लोगों को अच्छे से सारे कंडीशन बता दिए हैं। यदि गिरफ्तारी की कंडीशन को समझ गए हैं तो आप ये जो है सावधानी इसको भी समझ जाएंगे। यदि मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो कृपया करके मेरे इस मुहिम में शामिल हो, कृपया कर मेरे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। जय हिंद, धन्यवाद।